शुगर के मरीजों को अब रोती खाने से परहेज नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि आचुका है डाबिटिक आटा जिसे लखनों की ही कुछ महिलाओं ने मिलकर बनाया है मेरा नाम जो है मिसस मनी टंडन है और पैशी जगदमा महिला गरे उद्योग समिती की सचीव हूँ और मैं जो हूँ मैंने जो बनाया है वो डाबिटिक आटा बनाया है और ये डाबिटिक आटा जो है डॉक्टर राजी ववस्ती जो की शुगर स्पेशलिस्ट है उन्होंने बनवाया है क्योंकि मेरी जो संस्ता है वो कई तरिके के आटे बनाती है एक बनाती है वो मल्टी ग्रेंड मिक्स जो की नारियो को सप्लाई होता है तो जब डॉक्टर राजी ववस्ती ने जो था इसको खाया मल्टी ग्रेंड मिक्स को तो उन्होंने मुझे बुलवाया और कहा कि आप हमारे लिए एक आठा बनाएए डियाबिटिक आठा तो मैंने का शोर तो जो भी इंगीडियंट्स डियाबिटिक आठा में पढ़े हैं जो भी रेशो है वो सब डॉक्टर राजीव अवस्ति की द्वारा ही बताया गया है तो जब मैंने ये बनाया और डॉक्टर आटा जो है हम अपने इस उद्योग में लेकर आए हैं इस आटे में क्या कुछ मिला हुआ है उसकी खासित बता दें इस आटे में जो है वो 20 परसंट गेहू है और 80 परसंट जो है वो मोटे अनाच है तो गेहू हो गया 20 परसंट और 80 परसंट में आया अलसी, रागी, जौर, बाजरा, चना, चिया सिर्स और सोया बीन और इसमें जो इसकी मात्रा बताई है वो डॉक्टर राजी ववस्ती जी ने खुद बताई है कि आप इस तरीके से बताई है ताकि कि आपके शुगर लेवल मेंटेन रहेगा मैंने अपने मदर के साथ भी इसको यूस किया उनका भ इसकी क्या कीमत है एक किलो की जो है वो वन सिक्स्टी रुपीज है और आप जैसा की देखेंगे जितने भी मोटे अनाज हैं मैं सब को यह रिकमेंड करूं कि जितने भी मोटे अनाज आप लोग कंजियूम कर रहे हैं इसको आप भून के ही यूज करें तो ताकि उसे डाइ सुंधी रोटिया होती है उसकी इसमेल और उसी का टेस्ट आएगा क्योंकि यह जो आटा है अमोमा लोग सवाल खड़े करेंगे तो हम यह जाना चाहेंगे क्या यह टेस्टेड है जा टेस्टेड तो नहीं है जो टू भी बेरी फ्रेंक लेकिन हाँ इसको जो है काफी लोगों में नहीं पड़ी हुई है जो कि कहते हैं आपका जिसे कहना चाहिए कि हमारे स्वास के लिए अच्छी नहीं है यानि यह है कि इसे खाने के बाद शुगर लेवल नहीं बढ़ेगा हाँ लेकिन शर्त यही है जो डियाबिटिक पेशेंट है उनको सिफ यही आटा खाएं जो यहीं आटा खाएंगे तो नहीं है लेकिन अगर आपने गेहुं का इंटेक ज्यादा कर लिया तो आपकी शुगर लेवे शर्तिया बढ़ेगे और इस आटे का जो आपको असर है वो तीर दो से तीन महीने के बाद ही आना शुरू होता है मैं हम यह भी जानना चाहेंगे कि अभी इसके बिकरी कितनी है आपके पास अभी तो माउट पब्लिस सिटी से है और जैसे डॉक्टर राजी ववस्ती रिकमेंड करते हैं वो है और जिनको फायदा किया है वो लोग हमको एप्रोच करते हैं अभी यह जो आपके हाथ में है यह कितने ग्राम का है यह मेरे पास 500 ग्राम का है इसकी कीमत जो है 80 रूपीज है और खास बात है कि डियाबिटिक जब मरीज होते हैं यह डियाबिटीस उनको हो जाती है तो खाने पे काफी कुछ पाबंद्या लग जाते हैं जो चावल नहीं खा सकते आलू नहीं खा सकते उन्हें जादा तर जो है सामान इसे फूड पर ही जीना पड़ता है जिससे उनके मूग का स्वाद भी खराब हो जा तो कई बार जो मधुमे के मरीज होते हैं काफी परेशान हो जाते हैं खाने पीने को लेकर के तो उनकी समस्य का समाधान इस आठे के जरिये कर दिया गया ह तो ऐसी और जानकर जोड़ी में साथ मैं लखनो से अंजली सिंग राजपूत लोकल 18